गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और आप लोग के एग्ज़ाम भी अच्छे से गए होंगे और जिनका भी आने वाले शिफ्ट में एग्ज़ाम है तो उम्मीद करता हूँ उनका भी एग्ज़ाम अच्छे से जाए और उन लोगों के लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगी जिनका एग्ज़ाम अगले शिफ्ट में होने वाले हैं। तो आज मैं इस वीडियो में लेकर आया हूँ तीन जनवरी 2022 का paper analysis, जो कि शिफ्ट वन यानी कि पेपर वन का जो एग्ज़ाम हुआ था उनमें से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न मैंने यहाँ पर स्टूडेंट द्वारा कलेक्ट किया है जो कि आपके लिए काफ़ी मददगार साबित होंगी। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और जो लोग मेरे चैनल पर अभी तक नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे दिए गए बेल बटन को दबा लें ताकि इसी तरह का नॉलेजफुल वीडियो आप तक सबसे पहले प्राप्त हो जाए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग वीडियो को शुरू करेंगे। और यहाँ पर सबसे पहला प्रश्न हमारा जो है क्या है कि ऐसा जानवर जिनके दांत लगातार बढ़ते रहते हैं। तो हम लोगों ने एनसीईआरटी में पढ़ा है कि ऐसा कौन सा जानवर है जिनके दांत लगातार हमेशा बढ़ते रहते हैं और वह चीज़ों को, कपड़ों को कुतरते रहते हैं। तो ऐसा है गिलहरी। गिलहरी की दांतें जो है वो हमेशा बढ़ते रहती है, ठीक है, तो इसलिए वो चीज़ों को हमेशा कुतरते रहती है। अब हम लोग यहाँ पर दूसरा प्रश्न देखने वाले हैं कि बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है तो वह समाज के वातावरण से सीखता है, तो ये किसका सिद्धांत है? तो हम लोगों ने सीडीपी में पढ़ा है, चाहे बाल मनोवैज्ञानिक में पढ़ा है कि वाइगोत्स्की जो है वो सामाजिक सांस्कृतिक थ्योरी है, उसका उसमें वो कहता है कि बच्चा जो है वो समाज से सीखता है और समाज में बड़ों के साथ या अपने समवयस्क के साथ अंतःक्रिया करके सीखता है, यानी कि वो समाज के वातावरण से प्रभावित होकर सीखता है। यानी कि जो कुछ भी बच्चे का विकास होता है वो समाज में परस्पर अंतःक्रिया के द्वारा होता है। तो ये किसका सिद्धांत है? यह वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक थ्योरी है, ठीक है, तो उसी का सिद्धांत है ये। तो हम लोगों ने दूसरा प्रश्न देख लिया। अब हम लोग तीसरे प्रश्न की ओर बात करते हैं कि तीसरा प्रश्न हमारा क्या है। तो यहाँ पर देखिए तीसरा प्रश्न जो है हमारा कि एक बच्चा जोड़ घटाव गुना भाग नहीं कर पाता है तो वो किस बीमारी से यानी कि किस, आ, किस अक्षमता से ग्रसित है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा डिसकैलकुलिया यानी कि गणितीय अक्षमता, ठीक है, यानी कि एक बच्चा जो है जोड़ घटाव गुना भाग नहीं कर पाता है तो वो क्या है, उसे डिसकैलकुलिया है, डिसकैलकुलिया है, ठीक है। और अगर वो बच्चा लिखने में अगर कठिनाई महसूस करता तो उससे क्या हो जाता, उसे डिसग्राफिया हो जाता, ठीक है। और अगर बच्चे को पढ़ने में कठिनाई होती तो बच्चे को क्या होता, बच्चे को डिसलेक्सिया होता, ठीक है। तो ये सब हमारे इंपॉर्टेंट थे और यहाँ हमने डिसकैलकुलिया से रिलेटेड सवाल किया। अब चौथा प्रश्न हमारा है कि तर्क का विशेषण क्या होगा। तर्क का विशेषण जो होगा वो होगा तार्किक। अब हम लोग पांचवें प्रश्न पर बात करते हैं कि पांचवा प्रश्न हमारा क्या है। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि पांचवा प्रश्न जो है हमारा वो है कि एक लड़के को गुड़िया दी गई, ठीक है, क्या हुआ, एक लड़के को गुड़िया दी गई तो वह लेने से मना करता है और कहता है कि यह लड़कियों का खेल है। तो यह क्या दर्शाता है, तो यह दर्शाता है लैंगिक रूढ़िवादिता। यहाँ पर प्रश्न का मतलब यह हुआ कि गुड़िया सिर्फ लड़के लड़कियां ही खेलती है, लड़के गुड़िया से नहीं खेल सकती। यह मतलब परंपरा से बन चलते आ रही है, यानी कि पूर्वजों से यह धारणा चलते आ रही है, इसलिए क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा लैंगिक रूढ़िवादिता, यानी कि खाना सिर्फ लड़कियां ही बनाएंगी, लड़के नहीं बना सकते। तो यह क्या हो गया, यह लैंगिक रूढ़िवादिता रूढ़िवादिता हो गया, ठीक है।
और यहाँ पर प्रश्न में यह पूछा गया था कि एक लड़के को गुड़िया दी गई तो वह लेने से मना कर देता है, यानी कि लड़के गुड़िया से नहीं खेल सकता है। तो ये क्या हो गया, बिल्कुल यहाँ पर स्पष्ट है कि लैंगिक रूढ़िवादिता को दर्शा रहा है ये, ठीक है। और हमारे छठा प्रश्न जो है वो क्या है कि बच्चे के लिए प्राथमिक घटक क्या है, यानी कि बच्चे का जो प्राथमिक स्कूल होता है, प्राथमिक घटक होता है, वो क्या होता है, माँ बाप, यानी कि माता पिता व परिवार होता है। माँ बाप को माँ बाप पहले शिक्षक होते हैं बच्चे के, यानी कि माता पिता व परिवार बच्चे के लिए प्राथमिक घटक हो गया, ठीक है। और यहाँ पर अगला प्रश्न हमारा जो है सातवां प्रश्न क्या है, सबसे कम जहरीला सांप कौन सा है? तो सबसे कम जहरीला सांप जो होगा वो होगा अजगर, यानी कि अजगर जो है उसमें सबसे कम जहर पाया जाता है और वो वो मनुष्य को भी निगल सकता है सीधे, ठीक है। ये बहुत ही बड़े सांप है, यानी कि विशालकाय सांप। भारत में चार प्रकार के जहरीले सांप ही पाए जाते हैं, नाग, करेत, दुबैया और अफाई, ठीक है। चार तरह के जहरीले सांप भारत में पाए जाते हैं, ये एनसीईआरटी में भी ये दर्शाया गया है। अब हम लोग अगले प्रश्न पर बात करते हैं, अगला प्रश्न हमारा कैसा पूछा गया था। अगला प्रश्न हमारा यहाँ पर यह है कि झूम खेती कहाँ की जाती है? तो झूम खेती कहाँ की जाती है? झूम खेती जो की जाती है वो उत्तरी उत्तर पूर्वी राज्यों में क्या जाता है, जैसे मिजोरम में, ठीक है। झूम खेती कहाँ पर क्या जाता है? उत्तर पूर्व राज्य में क्या जाता है, यानी कि मिजोरम में क्या जाता है, ठीक है। और हमारा अगला प्रश्न जो है वो है अंडे देने वाली मधुमक्खी है। तो अंडा देने वाली मधुमक्खी कौन सा है? रानी मधुमक्खी, यानी कि छत्ते में बहुत सारे मधुमक्खियाँ होती है, उनमें से जो अंडे देने का काम करती है वो रानी मधुमक्खी करती है, ठीक है। और इन इनमें से इम्पोर्टेंट क्या है कि नर मधुमक्खी जो होती है मधुमक्खी के छत्ते में वो बिल्कुल भी काम नहीं करते हैं, यानी कि नर मधुमक्खी जो होता है वो छत्ते के लिए बिल्कुल आवश्यक नहीं है, यानी कि महत्वपूर्ण नहीं है। नर मधुमक्खी काम के बिल्कुल काहिल होते हैं, ठीक है। और सबसे ज़्यादा काम रानी मधुमक्खी यानी कि अंडे देती है और जो है सिपाही मधुमक्खी वो सभी काम करते हैं, वो सभी छत्ते का ध्यान रखती है आदि करती है, ठीक है। और हमारा दसवां प्रश्न जो है वो है मलेरिया के उपचार में प्रयोग किया जाता है। मलेरिया अगर किसी व्यक्ति को मलेरिया है तो उसके उपचार के लिए कौन सी दवाई का उपयोग किया जाता है? कुनैन नामक दवाई का उपयोग किया जाता है। कुनैन नामक दवाई कहाँ से प्राप्त किया जाता है, उनके प्राप्ति के स्रोत क्या है? तो वो है सिनकोना नामक पेड़ से कुनैन नामक दवाई को प्राप्त किया जाता है। और मलेरिया रोग का वाहक कौन है? मादा एनाफिलीज, यानी कि मलेरिया बीमारी जो है वो मादा एनाफिलीज मच्छर से फैलता है, ठीक है दोस्तों। अब हम लोग अगले प्रश्न पर डिस्कस करने वाले हैं कि अगला प्रश्न हमारा किस प्रकार का पूछा गया था। यहाँ पर अगला प्रश्न हमारा यह है कि पश्मीना किसकी प्रजाति है? जैसे कि पश्मीना साल जो बनता है तो वो पश्मीना नामक बकरी के ऊन से ही बनता है, ठीक है, बकरी के बाल से ही बनता है। तो ये पश्मीना किसकी प्रजाति है? पश्मीना जो है वो बकरी की प्रजाति है, ठीक है। और यहाँ पर अगला प्रश्न हमारा हिंदी का है, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है? हिंदी का है। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि कुछ शब्द कैसा है, कुछ शब्द क्या है, कुछ यहाँ पर देखिए कुछ यानी कुछ थोड़ा, यह सब क्या हुआ, या अनिश्चयवाचक सर्वनाम हुआ, यानी कि कुछ स्पष्ट पता नहीं चल पा रहा है यहाँ कि कितना मतलब मात्रा, कितना परिमाण है, यहाँ कुछ पता नहीं चल पा रहा है, इसलिए क्या है अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। जैसे कि कोई, कोई आ रहा है तो यहाँ पर कोई क्या हो गया, यहाँ कोई निश्चित नहीं है कि को, कोई कौन है, ठीक है, तो यह क्या हो गया, यह अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो गया। अब हम लोग अगले प्रश्न पर बात करने वाले हैं कि मलेरिया की दवाई बनाने में किस मनोवैज्ञानिक किस वैज्ञानिक को नोबेल पुरस्कार मिला था, यानी कि मलेरिया की दवाई बनाने वाले जो वैज्ञानिक थे तो उसको नोबेल पुरस्कार दिया गया था, तो उस मनो उस वैज्ञानिक का नाम क्या था, तो उस वैज्ञानिक का नाम था रोनाल्ड रॉस, ठीक है। ये एनसीईआरटी में क्लास थ्री से फाइव तक के जो बुक है तो उसमें ये सारे दर्शाया गया है, तो इसलिए एनसीईआरटी पर ज़्यादा ज़्यादा फोकस करें, एनसीईआरटी से ही उसको मॉडिफाई करके जीके में प्रश्न पूछे जा रहा है, ठीक है। और ये सीटेट के हर शिफ्ट में इस तरह के प्रश्न देखने को मिल रहे हैं, बस एनसीईआरटी से ही रिलेटेड है, ठीक है दोस्तों। अब हम लोग अगले प्रश्न पर बात करेंगे। अगला प्रश्न हमारा क्या है, मैथ का है। तो अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं कि चार बटे पाँच, सात बटे आठ और छः बटे नौ में सबसे बड़ी भिन्न है। तो इनमें से सबसे पहले क्या कर लेंगे, इसको डेसिमल में कन्वर्ट कर लेंगे हम तीनों को। तो पहला हो गया zero point eight, zero point eight seven और जीरो पॉइंट सिक्स। तो इनमें से सबसे बड़ा क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट एट सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो अतः हमारा सात बटे आठ सबसे बड़ा भिन्न हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये भिन्न वाले प्रश्न लगभग हर सीट में देखने को मिल रहे हैं, तो ये भिन्न पर आप लोग थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा, ठीक है। तो उम्मीद है आप लोग को ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी और अपना फीडबैक नीचे ज़रूर दें और आपके कितने स्कोर बन रहे हैं वो भी नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और आपके कब एग्ज़ाम है वो भी कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। और वीडियो कैसी लगी वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताएं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। आपका दिन शुभ हो।